सपनों की दुनिया में अब एक नई चमक लाएं, अपने घर की रौनक में चार चांद लगाएं, थकी हुई दीवारों में नया जोश ले आएं। इंटेलेक्स पेंट्स के संग जिंदगी में कुछ अच्छी यादों को बनाएं। संपर्क करें one eight double zero two one two three four nine four पर।
एक घटनाक्रम हुआ, आपको क्या लगता है कि जिस तरह से दिग्विजय का भी बयान आया कि ये JP है वो करवा रहा है, इसकी इस तरह से फितरत रही है, क्या, क्या पूरा प्रकरण किस तरह का था वो, क्या, क्या कोई साजिश थी या कोई जानबूझ के किया गया?
मुझे नहीं मालूम कि ये क्या चीज़ थी। वो तीन गांव से हमारे पीछे थे और हम लोग बड़ी स्मूथली, उससे पहले मैं रात को माजरा गांव में गई हूँ और लोग आगे जैसे रोड पे खड़े हो गए थे तो कहते जी आप हमारे प्रश्नों के उत्तर दो। मैंने कहा ले लो, उन्होंने लिए अच्छी तरह, बोले ठीक है जाओ। उससे पहले वाले दिन भी वो कि कोई लेडी है शायद किसान नेता सिसर में, क्या नाम है, सुदेश गोयत, वो भी बड़ी, मैं कहती हूँ बड़ी इज्जत से पेश आई है वो लेडी, उसके साथ भी दस आदमी थे, बड़ी स्मूथली उन्होंने हमारे से पूछा, जो पूछा हमने दे दिया, बाकी वो उनका एक सिस्टम है वो कर लिया, ठीक है, वो हम चले गए आगे गांव में। पर ये जो लड़कों की टीम थी ना, दस से बारह पंद्रह ये लड़के थे, ये घोघड़िया गांव में, मतलब पीछे वाले गांव से ये साइड में होते आ रहे थे, वहाँ इन्होंने कुछ नहीं किया। जैसे हम घोघड़िया गांव आए ना, वैसे जहाँ मैं स्पीच दे रही थी उसके बिल्कुल साइड में आके ये लोग खड़े हो गए और इन्होंने नारेबाजी की है, हम भाषणबाजी करते रहे। मैंने कहा कोई बात नहीं, इनको भी लोकतंत्र में अधिकार है, हमें भी अधिकार है, कुछ नहीं बोले। जैसे हमारे वर्कर जाने लगे, मैंने कहा नहीं जा लंच है वहाँ चलो, कीचड़ में पत्थर मारोगे तो चार छींटे हमारे ऊपर भी आके लगने हैं। तो एक भी वर्कर ने एक बार कहने के बावजूद मुझे लगता है एक भी उस तरफ नहीं गया, सबने गर्दन घुमाई। और जिनके घर लंच था हम आराम से ती-, दो घंटे रहे उनके घर। वहाँ से जब हम चले तो एक किसी ने हमें कहा कि जी जो लड़के यहाँ खड़े थे वो ये पूछ रहे थे भी अगला प्रोग्राम कौन से गांव में आपका। और जैसे हम लोग, वो रोजखेड़ा गांव था शायद, वहाँ पहुंचे तो बहुत छोटा गांव है, साढ़े चार सौ वोट है पूरा गांव जो है वो छोटा सा, पता नहीं तो वो पंचायत घर है या क्या चीज़ थी, छोटी छोटी उसकी दीवार। जैसे ही मैंने भाषण शुरू करा, ये लोग इतनी स्पीड से झंडे लहराते, पूरा मुझे तो ऐसे लग रहा है जैसे पिक्चरों से सबक लेके नहीं आते बच्चे, शराब में धुत, कोई उनको सुध बुध नहीं, आके जोर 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 से चिल्लाने लगे। उन्होंने गेट पे लात मारी है सबसे पहले, और गेट पे लात मारने के बाद हमारी नरवाना से है सीमा बदोवल, अभी भी है मेरे पास वो, कमलेश शर्मा, एक निर्मला रेणु है और हमारी मुकेश है डूमरखा से। वो लड़कियां जो एकदम दरवाजे के पास खड़ी थी वो सारी बाहर गई और उन्होंने उनको कहा भी भाई ऐसे ना करो। तो उन्होंने सबसे पहले जो है वो सीमा बदोवल की मोटरसाइकिल पर बैठ के यहाँ लात मारी उसने, एक लड़के ने, ये गिर गई। फिर एक लड़की हमारी जो मैं कह रही हूँ कमलेश शर्मा है, उसकी छाती पे मुक्का मारा।
तीसरी लड़की का जब उन्होंने दुपट्टा खींचा ना जोर से निर्मला रेणु का, तब हमारे वर्कर्स जो हैं वो सारे भाग के एकदम आगे आए। और जिस जिसने पकड़ा है वो अपने क्या नाम है उनका, जिनकी उंगली तोड़ी है उन्होंने डंडा मार के, एक के यहाँ आंख पे मारा, पता नहीं वो क्या सोच के आए थे, मुझे तो अभी तक समझ में नहीं आ रहा भाई ये क्या है, समझ ही नहीं आ रहा मुझे खुद को भी, वो क्या सोच के आए हैं, क्यों उन्होंने किया है। उनके पास जो गाड़ी थी वो सारी गाड़ी पे स्टिकर्स जयप्रकाश लगे के लगे हुए हैं। जो पहले तीन लड़के थे जिन्होंने एक हाथ में हरा झंडा एक में काला ले रखा था, और दो ही सेकंड में गेट तोड़ के जब वो आए तो वो झंडे तो वो छोड़ आए, पर डंडे ले लेके बहुत बड़े वो आए हैं, पता नहीं क्या सोच के, मुझे नहीं मालूम वो क्या
JP JP ने करवाया होगा, क्या लग रहा है कि?
अब गाड़ियों से तो यही कहेंगे ना, अब मेरी गाड़ी लेके अगर आपके ऊपर कोई पत्थर मार के आएगा तो आप मुड़ के जब देखोगे तो प्रमोद तो यही बात कहेगा ना जी, naina choutala की गाड़ियां थी, उसके स्टिकर लगे हुए, तो आइडेंटिफाई तो हम वहीं से करते हैं ना, और हंड्रेड परसेंट उसके आदमी है वो। पर मैं कहती हूँ यूथ को शराब मत पिलाओ, ये हमारी धरोहर है, क्यों इनको यूज़ कर रहे हो? ये नेता आते जाते रहते हैं, चले जाएंगे, ये बेचारा यूथ जो है ये पिसा रह जाएगा। और JP का तो काम यही है, लोगों को खराब करना और दंगे करवाना।